हम लोग श्री उपदेशामृत नामक ग्रंथ से पढ़ रहे हैं और वर्ष है आठ। मेरे पीछे बोलिए, मेरे साथ में बोलिए। तन्नाम रूप चरितादि सुकीर्तनानो स्मृत्योः क्रमेण रसना मनसि नियोज्य। तिष्ठन् व्रजे तदनुरागी जनानुगामी कालम नयेदखिलमित्युपदेश सारम। तन्नाम अर्थात भगवान श्री कृष्ण के नाम, रूप, चरित आदि में का सुकीर्तन, अच्छे से कीर्तन करे, अनुस्मृत उनका स्मरण करे, क्रमेण इस प्रकार क्रम से रसना अर्थात जीव को और मन को नियोजित करे, तिष्ठन व्रज व्रज में रहे और तद अनुरागी जनानुगामी जो भगवान श्री कृष्ण के अनुरागी भक्त हैं उनके अनुगामी होकर के रहे। कालम नयेद इस प्रकार से सारे काल को व्यतीत करे। अखिल अखिलमित्युपदेश सारम, इस सारे उपदेशों का सार यही है। इन्हीं चीज कोई भी उपदेश दिया जा रहा है तो उसका उद्देश्य है कि इस स्तर पे व्यक्ति आ जाए कि कृष्ण का नाम, रूप, चरित्र आदि का वह निरंतर स्मरण कर सके। हम लोग यहाँ पे पहुंचे थे, पेज नंबर पैंतीस था। chaitanya charitamrita में नवदीक्षितों को यह सलाह दी गई है कि वे सारी भौतिक इच्छाएं त्याग दें और शास्त्रों के आदेशानुसार भगवान की नियमित भक्ति में लग जाएं। कुछ अजीब सी बात लगी आपको? अजीब लगा कुछ आपको? ये नवदीक्षित को यह सलाह दी गई है। <laughs> ऐसा लग रहा है ये तो ये तो ये तो एडवांस डिवोटी के बारे में बोल रहे हैं ना। नवदीक्षित सारी भौतिक इच्छाएं त्याग दे। देखिए बात यह है, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। एकादशी में व्यक्ति को अन्न खाने की इच्छा होती है, ऐसा नहीं कि कुछ ऐसे साधु होते हैं कुछ भी खाने की इच्छा नहीं होती, पीने की इच्छा भी नहीं रहते, वह भक्ति में इतने सराबोर रहते हैं उन्हें कुछ याद नहीं रहता। लेकिन हम लोग अन्न को भूल जाते हैं एकादशी में। ऐसा तो मेरे संग तो होता नहीं, आप लोग पता नहीं क्या हो सकता। ऐसा तो नहीं कि पता नहीं रहता रोटी क्या होती है, और उस दिन भी कुछ खाने की प्लानिंग रहती है, पता नहीं आप लोग क्या व्यवस्था रहता है। मैं तो बस थोड़ा खाना चेंज कर देते हैं, खाना नहीं खाने की तो प्लानिंग नहीं रहती है। तो भूख है, लेकिन अब विवेक का उपयोग करके कि भाई ये एकादशी वाले दिन अन्न नहीं खाना चाहिए, तो व्यक्ति प्रसाद फल खा के रह जाता है। तो विवेक का उपयोग करे कि भाई भौतिक इच्छाएं हैं लेकिन उनको बढ़ावा ना दे, उन्हें कम करने का प्रयास करे। कुछ बैलेंस कर पा रहे हैं, ये भी बहुत बड़ी बात है। और अगर यह भी नहीं कर पा रहा है तो फिर स्वीकार कर ले भगवान से कि भगवान भौतिक इच्छा हमारी है, लेकिन आप प्रयास, आप उसको समाप्त कीजिए। ये भी आचार्यों ने प्रार्थना करी है कि दुर्वासनाओं की हजारों रस्सियों से मैं बंधा हूं, आप नहीं बंधे हैं, तो आप स्वबलेन कृष्ण, आप अपने बल से मेरी वासनाओं के बंधन काट दीजिए।
तो शास्त्रों के आदेशानुसार आदेशानुसार भगवान की नियमित भक्ति में लग जाए। इसका मतलब समझ ही रहे हैं कि लक्ष्य है भगवान की प्रेमा भक्ति हमारे हृदय में जागृत हो जाए। मैं प्रेमा भक्ति पे नहीं हूं, मतलब हम जो साधक है वो नहीं है, लेकिन दृष्टि प्रेमा भक्ति के ऊपर है। जैसे आपको ऊपर कहीं बिल्डिंग में चढ़ना हो, दृष्टि तो ऊपर रहेगी, दृष्टि तो नीचे नहीं रहेगी ना, नीचे से ही तो ऊपर चढ़ेंगे। तो क्या ऊपर देखना भी जुर्म है? क्या ऊपर देखे बिना ऊपर चढ़ सकते हैं? ऐसा तो ना नहीं सीढ़ी पे चढ़ रहा हो और नीचे देख रहा हो, ऐसा कभी होता है क्या? ऐसा तो कोई होता नहीं है। स्पेशली वो जो बाम्बू वाली सीढ़ी होती, उसमें तो बिल्कुल आपको ऊपर ही देखना होगा तभी चढ़ पाएंगे ना। कभी ट्राई मत करना, हाथ पैर टूट जाएंगे, गिर जाएगा आदमी से। <laughs> नीचे देख रहा है और ऊपर चढ़ने का प्रयास कर, कभी देखा ऐसे किसी को करते हुए? कितना कठिन हो जाएगा। और आप सब लोग अनुभव करते होंगे, पता नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन जब हम प्रभुपाद जी के ये शास्त्रों को पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ कठिनाई का अनुभव करते हैं, क्योंकि स्टैंडर्ड बहुत हाई है। क्या आपको लगता नहीं कि स्टैंडर्ड हाई बताया जा रहा है यहाँ पे? नवदीक्षित भक्त को ये सलाह दी जाती है कि उसे भौतिक इच्छाएं त्याग करके नियमित रूप से शास्त्रों के अनुसार भगवान की नियमित भक्ति में लग जाए, रोज करने में लग जाए। Basically point is very simple, point is that कि मेरी बीमारी चाहे कितनी भी घोर हो, अब मैं बीमारी को कम करना चाहता हूं, ये अर्थ है। किसी की खांसी बहुत तेज है तो वो दही नहीं खाएगा, वो दही छोड़ करके ऐसी वस्तुएं ग्रहण करने का प्रयास करेगा जो उसके स्वास्थ्य के लिए ठीक है। अभी आप यही तो कह रहे थे, आपने अभी यही कहा, मैंने कहा कि आपका स्वास्थ्य ठीक लग रहा था, आपने कहा कि हाँ मैं एक व्यक्ति, पुनः एक व्यक्ति आयुर्वेदिक व्यक्ति के अनुसार दवा खा रहा हूँ, बॉयल सब्जी खा रहे हैं, तो बीमारी है अभी भी ना, कुछ तो बीमारी होगी, लेकिन आप ऐसे पथ्य का सेवन कर रहे हैं जिससे बीमारी कम हो जाए। यू आर अ नव दीक्षित रोगी। <laughs> अगर कहते है ना, वैद्य के पास, साधु को वैद्य कहा जाता है कि नहीं? तो आदमी बीमारी आता है लेकिन बीमारी कम करने के लिए अपथ्य का सेवन करता है, दवा का सेवन करता है। सिंपल, इज इट नॉट? ये बात बोली जा रही है। और नियमित करना पड़ता है तब ठीक हो जाता है। इस प्रकार नवदीक्षित भक्त कृष्ण के नाम, यश, रूप, गुण आदि के लिए अनुराग उत्पन्न कर सकता है। किस प्रकार कर सकता है बताइए? नियमित रूप से भौतिक इच्छाओं के एस्पिरेशन को त्यागते हुए भगवान का भजन करे, इसलिए इस उद्देश्य से कि भगवान की प्रेम की प्राप्ति हो, तो भगवान का में अनुराग आने लग जाएगा। ये बात हम लोग कहाँ पढ़े थे? हाँ, bhagwad gita की चर्चा में पढ़ रहे थे। ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम। जो भक्त जिस प्रकार की भावना से मेरा भजन करता है उस प्रकार से उसका मैं अनु भजामि अर्थात अनुग्रह करता हूँ। तो अगर चाह, कोई चाहता, चाहता है कि कृष्ण का प्रेम प्राप्त हो और इस तरह से भजन कर रहा है तो उसको निश्चित प्राप्ति होगी। यही प्रभुपाद से पूछा गया कि हम शुद्ध भक्त कैसे बन सकते हैं, तो एक शब्द क्या? डिजायर, इच्छा। और यहाँ पे भी हम सुबह सुबह नहीं, इंट्रोडक्शन में पढ़ चुके हैं, भक्त कृष्ण भावना में प्रगति व्यक्ति की मनोवृत्ति में निर्भर करती है।
ठीक है, एक बार ऐसा अनुराग विकसित हो जाने पर वह विधि विधानों का पालन किए बिना भी कृष्ण के चरण कमलों की सेवा तत्काल कर सकता है। यह दशा राग भक्ति कहलाती है, जिसका अर्थ है स्वयं स्फूर्त प्रेम में की जाने वाली भक्ति में सेवा। समझ में आ रहा था ये श्लोक रागमय भक्ति का वर्णन कर रहा है, तो ये गंदी बात नहीं हो रही है, ये गोल है, हमारा उद्देश्य है भक्ति करने का कि हम भगवान का भजन इसलिए न करें कि वह सब केवल ड्यूटी रूप में कर रहा है। ड्यूटी रूप में तो शुरुआत में कर रहा है कि टेस्ट नहीं, लेकिन टेस्ट हो जाए तो उसके बाद अब वह केवल शास्त्र आज्ञा से नहीं कर रहा है। बहुत मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, कुछ लोग सोचते हैं कि रागानुगा भक्ति में शास्त्र की आज्ञा छोड़ के भक्ति की जाती है। शास्त्र की आज्ञा छोड़कर भक्ति नहीं की जा रही है कि अब कोई पुरुष है वो स्त्री के कपड़े पहन ले गोपी भाव को जागृत करने के लिए। अभी मैं क्लास देने के लिए आ रहा था कुछ दिन पहले, तो देखा एक पचास पचपन साल का आदमी होगा, वो स्त्री के मतलब कपड़े पहन करके बिंदी ला के जा रहा, ये क्या है, लग रहा है ये गोपी भाव जागृत करने का प्रयास कर रहे हैं। रास्ते में जा रहा था वो तो Vrindavana में कभी कभी ऐसे दिख जाता है, झटका लगाना, ये कौन सा भाव है? तो ये सहजियापन है, ऐसा नहीं होता है। हृदय में व्यक्ति के भाव होता है, बाहर से वो साधना करेगा, आंतरिक रूप से उसकी भावना जो है, जो भाव स्फुरित हो गया है, स्फुरित हुआ, स्फुरित मीन्स स्फुरना, स्पॉन्टेनियसली प्रकट हो गया, वह उसके अनुसार भगवान की सेवा करेगा। तो राग भक्ति का इंजेक्शन जाता है, फिल इन द ब्लैंक्स, क्या नहीं, राग भक्ति का डैश लगाया जाता है, इंजेक्शन नहीं लगाया जाता है, वह स्वयं साधना करते करते आपको अनुभव होगा। ठीक है, उसका श्लोक सात नंबर में बताया गया। ठीक है, इसको और प्रभुपाद बड़े सुंदर तरह से बताते हैं, जैसे कार, जब कार के बैटरी डाउन हो जाती है तो धक्का मारते हैं, लेकिन अब कार जिंदगी भर ढकेल पे ही नहीं चलेगी। कार ढकेल नहीं है, ढकेल समझते हैं, सब्जी गाड़ी होती है ना, वो धक्का मार <laughs> के ही चलती है। तो जो कार है वो ढकेल नहीं है। अभी हम लोग धक्का मार मार कर भक्ति कर रहे हैं, लेकिन ये उद्देश्य नहीं है कि जिंदगी भर या शाश्वत रूप में हम धक्का ही मारते रहेंगे। देखिए, जैसे प्रसाद के प्रति सहज टेस्ट है ही ना, उसके लिए भी साधना करनी पड़ी। जैसे आज बड़ा अच्छा सब्जी प्राप्त प्राप्त हुई तो कहें, और हमने कहा नहीं, नहीं ये पूरा डब्बा दीजिए, पूरा दे दीजिए। अब बताइए कि क्या अच्छे प्रसाद जब मिलता है, कभी कभी मिल जाता है, तो क्या केवल शास्त्राज्ञा से ले रहे हैं?
कि नहीं भाई भगवान ने कहा है कि प्रसाद ग्रहण करना चाहिए। अरे महाप्रसाद लेना भूल जाते हैं कि नहीं, बोलना भूल जाते हैं, पहले पहले खा लें उसके बाद महाप्रसाद के गुणगान करेंगे। <laughs> गलत तो नहीं कह रहे ना। तो केवल शास्त्र से नहीं आज्ञा से ले रहे हैं आप, आपको टेस्ट है, सहज टेस्ट है, ऐसा नाम में भगवान की कथा में टेस्ट है। ये बात ये बहुत महत्वपूर्ण है। कोई कहे हम राग भक्ति कर रहे हैं और सोलह माला करने में उसको नानी याद आ रही है, कृष्ण नहीं, तो वो राग भक्ति नहीं कर रहा है। राग मतलब भगवान के नाम रूप चरित्र सभी में आसक्ति। और लोग यार बहुत हो गया, बहुत हो गया, बहुत हो गया, ये होता ही हो ही नहीं सकता। जो लोग राग भक्ति कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत हो गया हो ही नहीं सकता, इट इज इम्पॉसिबल। मान लीजिए ऐसी अवस्था प्राप्त हो जाए कि रसगुल्ले का टेस्ट है और रसगुल्ला पेट में जाएगा नहीं, खाली टेस्ट अनुभव होगा, तो आप रसगुल्ला खाना बंद करेंगे? नहीं बंद करेंगे ना। कई बार आप लोग घर में प्रसाद पाने गए, कह जाते हैं प्रभु जी और क्या चाहिए, तो क्या होता है एक पेट और दे दीजिए। पेट तो नहीं दे सकता ना, भोजन देने वाले के पास भोजन भी है और हमारा मन भी कर रहा है, लेकिन पेट कहता नहीं बस और नहीं, होता है कि नहीं? दैट मीन्स हृदय में तृप्त नहीं हुआ, अच्छा लग रहा है खाने में, सिंपल सी बात है। तो अब कान तो भरेगा नहीं ना, ये सुना था ना, वयम तु ना वितृप्यामः उत्तम श्लोक विक्रमे ये शृण्वताम रसज्ञानाम स्वादु स्वादु पते पते। भाई भगवान के जो हमारे कान में तो आकाश स्वरूप है, तो वो तो कभी भरने वाले नहीं। तो अगर कान में भगवान के बारे में सुनने की इच्छा आ गई तो, तो आप चौबीस घंटे सुन सकते हैं। मैं समझता हूं बहुत से भक्त यहाँ पे, सभी भक्त होंगे जो कथा सुन करके एनलाइवेंड अनुभव करते हैं। एनलाइवेंड को क्या बोलेंगे? पुनर्जीवितीकरण, फ्रेश हो गए सुनकर। और मैं भक्तों से निवेदन कर रहा हूं हाथ जोड़ करके, जैसे उठे अपने फोन में कथा चालू कर दीजिए। सुबह जो ब्रह्म मुहूर्त का समय वो अमृत बेला है, कुछ ना कुछ प्रभुपाद जी का लेक्चर, गुरु महाराज का लेक्चर, पांच जिस भी वैष्णव के प्रवचन से आपको अच्छा लगता है, पांच दस मिनट पंद्रह मिनट जो भी स्नान करने को समय लगता है उतने में भी आप छोड़िए मत, सुन लीजिए कुछ, वो आपको मॉर्निंग प्रोग्राम के लिए निश्चित करेगा। देखिए मैं वो बात नहीं बताता जो खुद अप्लाई नहीं करता हूं। ये मुझे पार्थ कृष्ण प्रभु बताए थे कि प्रभु जी पानी पीना पहले, बाद में फोन में Telegram लगा रखा, जैसे उठो तुरंत ऑन कर दो, जितने देर में पानी पियेंगे उतने में प्रभुपाद आपको पांच दस मिनट कुछ जरूर सुना, सुना देंगे। मैं प्रभुपाद जी का लेक्चर सुनता हूँ, आप प्रभुपाद जी का लेक्चर इंग्लिश में जानते हो तो इंग्लिश में सुन सकते हैं, परम पूज्य राधा गोविंद महाराज के प्रवचन है, आपके गुरु महाराज के प्रवचन है, बहुत बहुत अच्छा। और इससे पहले कि आप आधा घंटा जो भी स्नान करने में लगाएंगे वो आपने कुछ ना कुछ आधा घंटा सुन लिया, वो पूरा दिन आधा घंटा नहीं निकाल पाएंगे, और आपको जप के लिए प्रेरणा मिल जाएगी, साधना के लिए प्रेरणा मिल जाएगी। ये करिए, ये बहुत इफेक्टिव है, बहुत बहुत इफेक्टिव है। ठीक है, इस अवस्था में भक्त वृंदावन में कृष्ण के किसी एक नित्य पार्षद के चरण चिन्हों का अनुगमन कर सकता है। कितना ब्रिलियंट और बैलेंस्ड तात्पर्य है प्रभुपाद जी का। व्यक्ति पूछेगा कि कब हम रागानुगा भक्ति कर सकते हैं, तो पहले यह बताओ कि क्या तुम्हें नाम रूप गुण आदि में भगवान के सहज टेस्ट जागृत हुआ है? नहीं, तो अभी चुप रहो, <laughs> अभी रागानुगा की बात मत करो। इज इट ओके?
सिद्धांत हम यहाँ इसलिए सीख रहे हैं, ये ये श्लोक हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं। मैं रागानुग में नहीं हूं, अभी तो हमारा सोने में राग है, लेकिन हमको पता होना चाहिए कि रागानुगा भक्ति क्या है, नहीं तो भ्रमित हमें कर दिया जाएगा कि तीन महीने के अंदर आपको रागानुगा भक्ति करा देंगे। ये कहीं शास्त्र में लिखा नहीं कि दो महीने, तीन महीने, चार महीने, इस तरह का नहीं, ये कोई क्रैश कोर्स नहीं है। आप लोग कराते थे क्रैश कोर्स इंग्लिश का? <laughs> पास कर लो, पास कर लो, it is not like that. ठीक है। तब व्यक्ति जब इस प्रकार का सहज उसका आकर्षण हो जाए स्वतःस्फूर्त, तब वह गोलोक वृंदावन के किसी पार्षद का वह अनुगमन कर सकता है। उससे पहले तक क्या हमको रागानुगा भक्ति मिलेगी? हाँ जी, जब आप योग्य हो जाएंगे तब मिलेगी। और योग्यता क्या है जल्दी से बताइए ना, सुनना चाहेंगे आप? वाचो वेगम मनस क्रोध वेगम, नहीं नहीं, ये नहीं सुनना चाहता, ये बहुत खराब श्लोक है, कोई इसका पालन कोई और करे। नहीं, वाचो वेगम मनस क्रोध वेगम जिह्वा वेगम उदरोपस्थ वेगम एतान वेगान यो विश्वहेत धीरः सर्वामपि मां पृथिवीं सशिष्यात्। पहले इंद्रियों को संयमित करना पड़ेगा, तब व्यक्ति को उच्चतर बातें समझ प्रकाशित की जाएंगी। पढ़ा था प्रभुपाद जी तात्पर्य में आपने। So first focus on that. But ये रागानुगा भक्ति कहलाती है कि वहां के जो भक्त हैं जिनका स्वरूप ही राग है, रागात्मिक है, गोलोक के पार्षद, उनके भाव के अनुसार वह भाव को कल्टीवेट करने का प्रयास करता है, अनुशीलन करने का प्रयास करता है। रागानु रागानुग होना चाहिए। रागानुग भक्ति अर्थात स्वयं स्फूर्त भक्ति में सेवा शांत रस में संपन्न की जा सकती है, जब मनुष्य अपने को कृष्ण की गौों के समान या लकुटी के समान या कृष्ण के हाथ की वंशी के समान या कृष्ण के गले में पड़ी पुष्पमाला के समान बनने की आकांक्षा करता है। मेरे से एक त्रुटि हो गई थी कि मैंने ये बोल दिया था कि चार रसों में ही रागानुगा भक्ति होती है, मैंने गलत बोल दिया था ये, तो यहाँ पे उसको सुधार लिया जाए, पांचों रसों में हो जाएगा। मुझे भी थोड़ा संदेह हो रहा था जब मैं बोल रहा था कि दा चार रसों में ही रागानुगा भक-, रागानुगा भक्ति होती है कि नहीं, ऐसा यहाँ पे प्रभुपाद स्पष्ट बता रहे हैं। जो वहाँ के जानवर हैं और जहाँ की भगवान की वंशी है, ये सब दास रस, शांत रस में और भगवान की सेवा करते हैं। दास्य रस में मनुष्य चित्रक, पत्रक या रक्तक जैसे से-, सेवकों के पद चिन्हों का अनुसरण करता है। मतलब जैसे वो कृष्ण की सेवा कर रहे हैं वैसे वो सेवा करने का लालसा रखता है, उस प्रकार से सेवा का भाव रखता है। सख्य रस में मनुष्य बलदेव, श्रीदामा, यशोदामा जैसा मित्र बन सकता है। वात्सल्य रस में मनुष्य नंद महाराज या यशोदा के समान बन सकता है। और माधुर्य रस में जिसकी विशेषता दाम्पत्य प्रेम है, मनुष्य श्रीमती राधा रानी या उनकी ललिता जैसी सखियों तथा उनकी दासियां मंजरियों यथा रूप तथा रति जैसा बन सकता है। भक्ति के विषय में समस्त उपदेश का सार यही है। सो विल स्टॉप हियर. कोई प्रश्न है किसी का? आज तो क्लास तुझे एक भक्त पूछ रहे हैं, प्रभुपाद जी का लेक्चर समझने में प्रॉब्लम होती है। अब ये प्रॉब्लम इंग्लिश की वजह से भी हो सकती है और हिंदी की वजह से भी हो सकती है। हिंदी प्रभुपाद जी की थोड़ा समझने में कठिनाई है, इंग्लिश तो सुनते सुनते समझ में आता है। अब मुझे पहले दिक्कत होती, अब तो मुझे एकदम समझ में आता है, एक एक शब्द प्रभुपाद जी का समझ में आ जाता है। तो भक्तों, क्या आप लोग अगले श्लोक में जाना चाहेंगे? कल या आज? आप आज तो बहुत कम देर पढ़ाई हुई है, पढ़ लेते हैं तो उसको।